हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Commerce School पर। तो देखिए, जैसे कि आप सभी को पता है, कल ही आपने एग्जाम दिया है कॉमर्स का, HTET का कल एग्जाम आपका हुआ है। तो आज इस वीडियो में बात करेंगे कि भी आपकी आंसर की को लेकर ही बात करेंगे, ठीक है, कि भी आपके कौन कौन से आंसर हो सकते हैं। तो आप मैच करना और फिर बाद में आंसर की चेक करने के बाद अपना जो स्कोर है वह भी शेयर करना, और किसी भी आंसर पर अगर आपको डाउट लगे तो उसके बारे में भी कमेंट सेक्शन में बताना, और जो आपको आंसर सही लगे तो उसके बारे में आप बता सकते हो, ठीक है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं, मैं आपको बताती हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा है, in which activity all profit of a company are not distributed amongst the shareholders as dividend but part of the profit is retained or reinvested in the business। तो इसका राइट आंसर होगा आपका सेकंड, जो कि आपका ploughing back of the profit. अभी आज की इस वीडियो में जस्ट मैं आपको आंसर आंसर बताऊंगी, ठीक है। फिर जो डिटेल एनालिसिस रहेगा वो किसी नेक्स्ट वीडियो में हम कर लेंगे, क्योंकि अभी तो बस यही है सभी में इसी को लेकर ये कि भी फटाफट से हमें पता चल जाए कि आंसर होंगे, ठीक है। तो एक्सप्लेनेशन शायद अभी कोई नहीं सुनना चाहेगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 92, Uh, which ratio indicate the firm's capacity to pay the long-term debt and procure the additional loans and inform whether the firm is following the policy of trading on equity। तो देखिए, अगर मैं इस क्वेश्चन की बात करती हूँ तो यहाँ पे थोड़ा सा डाउट है इस क्वेश्चन को लेकर कि भाई इसका आंसर डेट टू इक्विटी होगा या फिर इसका होगा डेट टू। तो मैं according to me I think इस क्वेश्चन का जो आंसर होना चाहिए ये आपका होना चाहिए डेट सर्विस रेशो, ठीक है। तो अभी जब आपके ऑफिशियल आंसर की आ जाएगी वहां से और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। तो इसका जो आंसर रहेगा आपका debt service ratio, fourth answer रहेगा। नेक्स्ट आपका 93 आ देखिए, A does not keep proper accounting record of his business, he gives the following information, what will be the profit और the loss for the year, ठीक है। तो इसका जो आंसर रहेगा आपका, इसका आंसर रहेगा सी, जो कि आपका 35,000। इसको सोल्व करके आप देखोगे, डिटेल एनालिसिस बाद में हम करेंगे। 94 क्वेश्चन की अगर मैं बात करती हूँ तो working capital of a company is rupees twenty one lakh twenty eight thousand and the total debt forty two lakh fifty thousand. If the company long term debts are twenty seven lakh thirty thousand, the current ratio निकालना। तो जब आप इसका करंट रेशियो निकालोगे तो आपका राइट आंसर आएगा फोर्थ, ठीक है, two point four point one. Next आपका नाइन्टी फिफ्थ क्वेश्चन कि यहाँ पे आपसे पूछ रखा है कि भी जो स्टॉक है, मैं डायरेक्ट ही बता देती हूँ, एक बार आप आंसर देख लेना क्योंकि पेपर आप सभी के पास है, तो मुझे नहीं लगता कि भी मुझे आपको रीड आउट करके बताना चाहिए, किसी नेक्स्ट वीडियो में डिटेल करेंगे। तो 95 का जो आपका आंसर रहेगा, यहाँ पे आपको स्टॉक की वैल्यू निकालनी है जो कि रहेगा आपका 3 लाख, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है 96, जिसमें से आपसे पूछा गया है कि जो एबिलिटी है of a business to pay the amount due to the stakeholder and when it is known as, तो ये बेसिकली इसका आंसर रहेगा आपका लिक्विडिटी, ठीक है। तो लिक्विडिटी है इसका जो राइट आंसर है, लिक्विडिटी है 96 का। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 97, While preparing the cash flow statement of the financial enterprise, interest and the dividend received should be classified as, तो इसका राइट आंसर आपका ऑपरेटिंग एक्टिविटीज, ठीक है। तो ये इन्वेस्टिंग के अंदर नहीं आएगा, ये आपका आएगा ऑपरेटिंग एक्टिविटीज के अंदर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 98 क्वेश्चन। तो 98 क्वेश्चन की अगर मैं बात करती हूँ तो यहाँ पे देख सकते हो representation of the various factor affecting the net profit and capital employed by a chart is known as, तो ये है आपका ड्यू पॉन्ट चार्ट, ठीक है, फोर्थ राइट आंसर है। Which hundi is similar to demand bill, तो इसका राइट आंसर रहेगा आपका फर्स्ट दर्शनी हुंडी। उसके बाद नेक्स्ट आपका State Bank of India desire. देखिए इस क्वेश्चन का जो आंसर है, ठीक है, uh, इसका जो आंसर है इसका मैं आपको बाद में थोड़ा सा कंफर्म करके बताऊंगी, अभी मुझे इसका आइडिया नहीं है। वैसे आप बता सकते हो कि भी इसका आंसर क्या हो सकता है, ठीक है। तो अभी इसको थोड़ा सा मैं चेक करूंगी और उसके बाद ही मैं आपको बताऊंगी कि भी इसका राइट आंसर क्या रहेगा हंड्रेड क्वेश्चन का। अदरवाइज आप मुझे बता सकते हो कमेंट सेक्शन में आपके अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट आपका, क्योंकि मैं नहीं चाहती कि भी मैं आपको यहाँ पे कुछ गलत आंसर मैं आपको प्रोवाइड कराऊँ, और अगर किसी क्वेश्चन में आपको लगे भी किसी का आंसर गलत लगे भी तो आप मुझे जरूर बताना, ठीक है। नेक्स्ट आपका from the following which statement is not true for the bill of exchange, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा first, it is drawn by the debtor. Next आपका 102 Kaushal and Gulab are the partners, तो यहाँ पे बेसिकली आपको सेक्रीफाइस रेशियो निकालना है कौशल और गुलाब का। तो सेक्रीफाइस जो रेशियो आप लोगों का निकल के आएगा ये निकल के आएगा थ्री is to five, जो कि आपका right answer option number first. उसके बाद है on the dissolution of the firm liabilities are transfer to, तो कहाँ पे ट्रांसफर करते हैं, रियलाइजेशन अकाउंट बनाते हैं ना, चाहे असेट्स है लाइबिलिटी जैसे भी को वहाँ पे ट्रांसफर किया जाएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका फोर्थ, जो कि रियलाइजेशन अकाउंट है। उसके बाद है आपका the ratio in which the continuing partners have acquired the shares from the, तो जो अगर किसी को मिलेगा, ठीक है, अगर हिस्सा मिलेगा तो वो आपका क्या कहलाएगा, गेनिंग रेशियो कहलाएगा। अगर आपने किसी को दिया तो उसको सेक्रीफाइस बोलेंगे, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा फोर्थ, जो कि आपका गेनिंग रेशियो, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है which statement is true for the receipt and payment account के रिगार्डिंग क्या आपकी भी जो हमारा रिसिप्ट और पेमेंट अकाउंट है उसके अंदर हम इसको डेप्रिसिएशन को इंक्लूड नहीं करते, तो राइट आंसर हो जाएगा आपका सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 106 when a partners agree to undertake a dissolution work, ठीक है, तो यहाँ पे बियर the realisation expenses, तो देखिए इस पे भी मुझे थोड़ा सा डाउट है, इसको थोड़ा सा मैं और चेक करके फिर आपको बताती हूँ कि भाई इसका आंसर आपका क्या होगा, ठीक है। वैसे आप देख लेना। तो देखिए वैसे तो जो वैसे नॉर्मली जो जनरल एंट्री रहती है, अगर एक जो पार्टनर्स है अगर वो बियर करता है तो उस केस में जो एंट्री रहती है रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट टू हम पार्टनर्स कैपिटल करते हैं। लेकिन यहाँ पे इन्होंने बोला कि भाई वैसे तो पहले तो बोला गया था कि भी पार्टनर है वह बियर करेगा, लेकिन बाद में जो पेमेंट है ऑफ रियलाइजेशन एक्सपेंसेस है वो किसने किया है, फर्म ने किया है, तो उसकी वजह से यहाँ पे थोड़ा सा चेंज हो सकता है, ठीक है। तो इसका इसका आंसर भी आपको मैं बाद में बताऊंगी। नेक्स्ट आपका 107 क्वेश्चन, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा यहाँ पे आपको बताना है कि भाई परचेज अमाउंट के रिगार्डिंग कितने जो डिबेंचर हमने इशू किए हैं, तो इसका आंसर आएगा आपका 1100, ठीक है।
फिर आपका 108 है जो, इसका आंसर क्या रहेगा, इसका रहेगा कि ये बोला गया कि भी जो मॉनेटरी इफेक्ट है, मतलब कि हमें पैसा मिले या ना मिले लेकिन हमें जो ट्रांजेक्शन है उसको रिकॉर्ड करना है, तो वो हमारा कौन सा सिस्टम कहलाता है, एक्रूअल बेसिस सिस्टम। फिर नेक्स्ट आपका रिकरिंग, अ, ग्रांट से, ठीक है, in the form of maintenance grant is treated है। रिकरिंग का भी म-, मतलब क्या कि जो बार बार हमें मिलते रहते हैं, ठीक है, तो वो हमारा क्या कहलाएगा, रिवेन्यू रिसीट उसको हम बोलेंगे। इसका थर्ड आंसर हो जाएगा आपका। 110 का आंसर रहेगा आपका if the benefit of the expenditure, benefit of the expenditure extend up to only one accounting period है तो वो रिवेन्यू में चला जाएगा आपका, ठीक है। अगर मोर देन वन होता है तो आपका कैपिटल आ जाता है। उसके बाद आपको करेक्ट इसके अंदर बताना है कि जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है और revenue expenditure both are non recurring, तो ये स्टेटमेंट आपकी रॉन्ग है क्योंकि जो हमारा कैपिटल एक्सपेंडिचर हमारा नॉन रिकरिंग होता है लेकिन रिवेन्यू तो हमारा क्या रिकरिंग है। उसके बाद फर्स्ट स्टेटमेंट तो आपकी इनकरेक्ट है। उसके बाद capital expenditure increase the earning capacity of the business whereas the revenue expenditure are incur to maintain the earning capacity, तो ये आपकी बिल्कुल राइट स्टेटमेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका ऑप्शन रहेगा, राइट ऑप्शन रहेगा कि only, uh, statement second is correct. उसके बाद नेक्स्ट है the expenses that are incurred in connection with the formation of the company, तो फॉर्मेशन ऑफ कंपनी के रिगार्डिंग जो भी एक्सपेंसेस होंगे उनको वे क्या कहलाते हैं, प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस, तो सेकंड हो जाएगा आपका राइट आंसर। उसके बाद आपका 113 question, the study of mutual relationship between the different component और their totals of financial statement is called, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा आपका, आई थिंक इसका आंसर आपका ये यही बनेगा, ठीक है, हॉरिजॉन्टल या डायनामिक, नहीं तो इस पे भी आप थोड़े से डाउट लगा के चलना है। दो तीन क्वेश्चन है जिन पे अभी थोड़े से डाउट है तो उसको बाद में डिटेल में चेक करके मैं आपको बताऊंगी, अदरवाइज आपके मैं जो भी बता रही हूँ आपके सही है, ठीक है। Petty cash book is maintain for recording the, तो सिर्फ हमें petty expenses, uh, paid in cash उसी को हम रिकॉर्ड करते हैं किसके अंदर, पेटी कैश बुक के अंदर, तो राइट आंसर हो जाएगा आपका सेकंड 114 का। नेक्स्ट है फिर एक कंपनी उसने 1000 डिबेंचर उनको इशू किया है, तो फिर बाद में यहाँ पे जो पेमेंट की गई है तो जो भी डिस्काउंट हम रहेगा तो इसको जब आप सोल्व करोगे तो राइट आंसर आएगा आपका 1200, ठीक है, तो थर्ड ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपको करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है, तो depreciation must be charged so as to, ठीक है भाई, हम नेट प्रॉफिट और लॉस निकालना चाहते हैं तो उसके लिए हमें डेप्रिसिएशन, अ, है, ठीक है, उसको चार्ज करते हैं। फर्स्ट स्टेटमेंट हमारी करेक्ट है। सेकंड है market value of an assets is higher than the book value depreciation, तो ऐसा तो नहीं है कि मार्केट वैल्यू अगर ज़्यादा होगी बुक वैल्यू से तो, तो हम डेप्रिसिएशन वो चार्ज नहीं करेंगे, तो सेकंड स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग है, तो राइट आंसर हो जाएगा only first statement is correct, ठीक है। उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन 117, एक कंपनी है, ठीक है, यहाँ पे आपसे, अ, इसके अंदर, इसके अंदर बेसिकली क्या बोला गया है, यहाँ पे बोला गया है कि भी आपको बताना है कि the share forfeited, यहाँ पे बेसिकली क्या हुआ है क्वेश्चन के अंदर जो आपका 117 क्वेश्चन है, तो यहाँ पे बेसिकली पूछा गया है कि the share forfeited account will be debited in the re issue entry, की जब हम री, री, री इशू करेंगे शेयर्स को तो उस टाइम जो शेयर फॉरफिटेड अकाउंट होगा उसको कितने अमाउंट से हम डेबिट करेंगे, तो इसका राइट आंसर होगा आपका 4000, ठीक है। तो जितना हम डिस्काउंट देंगे उसी से तो डेबिट करेंगे ना उसको, तो हमें, अ, 4000 का यहाँ पे डिस्काउंट रहेगा। नेक्स्ट आपका एंटायर लाइफ है उसको, अ, अ, इनटू टाइम इंटरवल, ठीक है, छोटे छोटे टाइम इंटरवल में अगर उसको डिवाइड किया गया है तो ये आपका कौन सा, अ, कंसेप्ट है, अकाउंटिंग पीरियड कंसेप्ट है। तो देखिए अकाउंटिंग प्रिंसिपल में से आपके दो क्वेश्चन आ रखे हैं आई थिंक। उसके बाद नेक्स्ट है, अ, the leverage capital structure ratio are also known as, तो इसको हम बोलते हैं लॉन्ग टर्म सोल्वेंसी रेशियो बोलते हैं लिवरेज या फिर कैपिटल स्ट्रक्चर को। नेक्स्ट आपका यहाँ पे आपको करेक्ट स्टेटमेंट बताना है, तो passbook is the statement of accounts of the customer maintain by the bank, ठीक है, फर्स्ट स्टेटमेंट आपकी राइट है। उसके बाद बैंक बिजनेस फर्म में periodically prepare a bank reconciliation statement to reconcile the bank balance as per the passbook cash book with the passbook to show the difference, तो ये बिल्कुल आपकी बोथ स्टेटमेंट क्या है, करेक्ट है, ठीक है। उसके बाद आपका next a principle of enlightened the marketing that requires that a company seek real product and marketing improvement, तो ये आपका कहलाता है इनोवेटिव मार्केटिंग। नेक्स्ट है banking and insurance are the type of industry, tertiary industries को बोलते हैं, ये मैंने आपको करा भी रखे हैं। Partnership generally did not include, किसको इंक्लूड नहीं करता, तो यहाँ तो बिल्कुल अलग से दिखाई दे रहा है list of employees of firm, यहाँ पे पार्टनरशिप डीड के अंदर आपकी नहीं आएगी। नेक्स्ट है the organisation structure most suitable for the organisation having the diversified large organisation, और जहाँ पे क्या है डाइवर्सिफाइड आपकी एक्टिविटीज है तो उसके लिए रहेगा आपका फंक्शनल स्ट्रक्चर। और उसके बाद नेक्स्ट है interest rate and the inflation rate, तो ये आप किसके अंदर आएगी, इसी से पता चला इन्फ्लेशन रेट इंटरेस्ट रेट ये हमारी आएगी इकोनॉमिक इन्वायरमेंट के अंदर। उसके बाद नेक्स्ट है what type of the bank is import and export bank, तो ये हमारे स्पेशलाइज्ड बैंक कहलाते हैं इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट बैंक। उसके बाद है डैश is the extra, जब भी एक्स्ट्रा वर्ड आ जाए ना तो एक्स्ट्रा समझ लेना वहाँ पे मार्जिनल की बात होगी। अब यहाँ पे देख लेना आप, ये मार्जिनल प्रॉफिट होगा। एक्स्ट्रा मीन्स अगर एडिशनल, एडिशनल की बात आ जाए ना, एडिशनल यूनिट की बात आ जाए तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा मार्जिनल प्रॉफिट, ठीक है। उसके बाद है हमारा जो सार्स है, सार्स सिचुएटेड कहाँ पे है, ये है आपका काठमांडू नेपाल के अंदर, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है हमारा a desire to satisfy the one interest regardless to impact of the other pay to the conflict is the competing, ठीक है, राइट आंसर हमारा कॉम्पिटिंग। इसके बाद है money is the what the money does, ठीक है, डेफिनेशन है ये तो भी फैक्ट बेस्ड है, जिसको पता है पता है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका वोल्कर। उसके बाद नेक्स्ट आपका temporary pricing in which the company sells the product, तो इसका आंसर ये आ जाएगा आपका टेम्परेरी, टेम्परेरी प्राइसिंग, ठीक है। नेक्स्ट आपका which among the following is not the element of the communication process, अगर आपको पता है तो मेजरमेंट आपका कोई उसके अंदर उसकी जो प्रोसेस है उसका एलिमेंट नहीं है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है प्रेजेंट वैल्यू, ठीक है, अगर कैश फ्लो में से कैश इनफ्लो में से आउटफ्लो माइनस करेंगे तो हमारी क्या निकल के आएगी, नेट प्रेजेंट वैल्यू। उसके बाद नेक्स्ट है the organized movement of the citizen and the government agencies to improve the right and the power of the buyer is called the consumerism, इसको हम कहेंगे। उसके बाद आपका staff authority work as chain of command. Next internal element that may interfere, ठीक है, यहाँ पे क्या इंटरनल एलिमेंट है लेकिन इसने क्या किया, हस्तक्षेप किया, इंटरफेयर किया, तो ये कहलाएगा आपका वीकनेस। उसके बाद है which which of the following is including the Fayol principle, अगर आपको पता है तो वही यूनिटी ऑफ कमांड हमारा क्या है, फ्योल का प्रिंसिपल है। फिर foreign trade development and regulation act replaced, तो कौन सा एक्ट है, ये आपका फर्स्ट ऑप्शन है, import and export control act 1947 को रिप्लेस किया गया था। उसके बाद नेक्स्ट है who determine the cash reserve ratio, RBI means central bank, तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा फर्स्ट सेंट्रल बैंक। नेक्स्ट है which one of the following is the characteristics of the transaction leader. देखिए इसमें भी थोड़ा सा डाउट है आपका, ये भी बन सकता है इंस्पायरेशनल मोटिवेशन भी और मैनेजमेंट बाय एक्सेप्शन भी, तो अभी इस पे भी डाउट है भी क्या आंसर रहेगा, ठीक है, फर्स्ट रहेगा या फिर सेकंड रहेगा। उसके बाद है तो देखिए नेक्स्ट आपका प्रोसेस ऑफ ऑर्गेनाइजिंग इंक्लूड, तो राइट आंसर हो जाएगा असाइनमेंट ऑफ ड्यूटीज। फिर नेक्स्ट है एफिशिएंसी थ्रू वर्क सिंप्लीफिकेशन, ये भी अगर आपको भाई वैसे थोड़ा स्टैंडर्डाइजेशन से आप आइडिया लगा सकते थे, तो इसने ये जो सिंप्लीफिकेशन और स्टैंडर्डाइजेशन पर किसने फोकस किया है, टेलर ने। नेक्स्ट है आपका the opinion of the belief segment and attitude, तो देखिए ये आपने सीडीपी के अंदर भी किया होगा, कॉग्निटिव, कॉग्निटिव किससे, जहाँ पे भी विचार की हम बात करेंगे, ओपिनियन एंड बिलीफ सेगमेंट है, तो आंसर आ जाएगा हमारा cognitive component. When was GATT established, तो ये आपका कब इस्टेब्लिश्ड हुआ था, 1947 के अंदर गेट। उसके बाद नेक्स्ट आपका which one of this can be delegated, तो हम सिर्फ जो अथॉरिटी है उसको क्या कर सकते हैं, डेलीगेट कर सकते हैं, तो second is the right answer. Invisible, तो इनविजिबल भी जहाँ पे आ गया तो वो हो जाएगा हमारा सर्विस ट्रांजेक्शन, ठीक है। उसके बाद who has given the concept of, ठीक है, पोस्ट कॉप्स का जो आपका ये कंसेप्ट है किसने दिया था, ये दिया था आपका लूथर गुलिक ने, ठीक है। ये जो आपका कुंटज है ना, कुंटज ने दिया था आपका पोस्ट डीसी, पोस्ट डीसी इतना कंसेप्ट तो दिया था कुंटज ने, लेकिन उसके बाद जो ओ आर भी लगा तो उसको बाद में ये इन्होंने दिया था लूथर गुलिक ने, ठीक है। उसके बाद है among the following sources which is the internal, देखिए उस इस, इस क्वेश्चन पे भी मुझे डाउट है, क्योंकि जो इंटरनल सोर्स ऑफ रिक्रूटमेंट आपका ट्रांसफर भी है और एक तरह से जो रिकमेंडेशन ऑफ एम्प्लॉइज है ये भी आपका क्या है, एक इंटरनल सोर्सेज है, ठीक है। तो अभी देखते हैं भाई इसका भी आंसर क्या रहेगा, आ, क्योंकि आंसर तो आपके दोनों ही है, रिकमेंडेशन ऑफ एम्प्लॉइज भी है और ट्रांसफर भी है, ठीक है। तो हो सकता है कि भी फर्स्ट प्रायोरिटी ट्रांसफर को मिल जाए, लेकिन वैसे रिकमेंडेशन ऑफ एम्प्लॉइज में भी क्या रहता है कि भी जो एम्प्लॉइज है वे क्या करते हैं, अपने जो रिश्तेदार है, रिलेटिव है, उनका नाम रिकमेंड करेंगे, तो उसको बेसिकली हम क्या कहेंगे, इंटरनल सोर्स ऑफ रिक्रूटमेंट ही कहेंगे। नेक्स्ट आपका Dash occurs if a given percentage increase in all inputs results in a smaller percentage increase in output, तो इसको बोलेंगे डिक्रीजिंग रिटर्न टू स्केल। उसके बाद नेक्स्ट है who was propose the need achievement theory, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका डेविड मैकलेन ने आपकी दी थी नीड अचीवमेंट थ्योरी, ठीक है। तो पेपर वैसे देखा जाए तो टफ तो नहीं है भाई, और बार बार मैं आपको बोलती थी भी क्लास इलेवन ट्वेल्थ आप अच्छे से करके जाना, तो बिल्कुल बेसिक्स एक तरह से बोल सकते हैं कि भाई बिल्कुल बेसिक्स ही आपसे पूछे गए, ठीक है। दो चार क्वेश्चन को छोड़ के को, कोई ऐसा आपको ज़्यादा घुमा फिरा के या ज़्यादा डीपली भी नहीं पूछा गया। अगर जैसे थ्योरी की बात करते हैं हम यहाँ पे सिर्फ आपको अगर ये पता है कि भाई ये थ्योरी किसने दी है तो यहीं पे यही आपसे पूछा गया, कोई ज़्यादा डिटेल आपसे नहीं मांगी गई है, ठीक है। और न्यूमेरिकल की बात करते हैं तो न्यूमेरिकल भी आपके कोई ज़्यादा नहीं आ रखे, दो चार क्वेश्चन ही है जो आपके न्यूमेरिकल। अगर आपका बेसिक्स भी स्ट्रॉन्ग था तो ईजिली आपका काफ़ी अच्छा पेपर आया हुआ, ठीक है। तो ज़्यादा टफ तो नहीं था, मॉडरेट ही एक तरह से बोल सकते हैं, नहीं तो ईजी भी बोल सकते हैं। तो चलिए फिर मुझे बताना आपका स्कोर कितना रहा, कितने आपके मार्क्स बने और क्या चांसेस है अभी आपका स्टेट के क्वालिफाई करने के, तो मुझे बताना। हाँ, और यहाँ इसी के साथ ही अगर ये जो मैंने आंसर की आपको बताई है, तो देखिए अभी ऑफिशियल आंसर की तो नहीं आई है, तो हमने अपने आप से आपको बताई है, तो फिर भी अगर आपको किसी भी क्वेश्चन पे डाउट लगता है, हो सकता है कि भी ह्यूमन बीइंग हमसे भी गलती हो सकती है, तो आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना कि भाई आपको इस क्वेश्चन पे डाउट है, और फिर रीजन भी देना कि भाई आपके अकॉर्डिंग उसका क्या आंसर हो सकते हैं, फिर उस क्वेश्चन को हम डिटेल एनालिसिस करेंगे, ठीक है, और फिर उसके बाद उसका जो राइट आंसर रहेगा उसको बताएंगे। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो चैनल के साथ बने रहना, सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और कोई भी सुझाव है वह भी आप अपना दे सकते हो। Thank you.